YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। Honorable Chancellor, Honorable Vice Chancellor, and all the dignitaries on the dais, my sisters and brothers, मुझे बड़ी प्रसन्नता है, I am very happy today to be here, especially in the city of Mullana. मुझे तो लगता है कि इस मुलाना में आप सबसे मिलाने के लिए आज यहाँ बुलाया है। अब हम लोगों की मुलाकात किस तरह से हो, हम लोग कैसे एक दूसरे से मिलें, this is art. Today if something is needed in this country and maybe in the world, how to meet together and how to greet together. If one thing is missing in, in our culture, how to meet. This, this was the culture जिसने हमको मिलना और मिलाना सिखाया। लेकिन मिलने और मिलाने वाले कल्चर से हम लोग कई बार एक दूसरों को मिटाने के कल्चर पे चलने लगे। I think today India to me is a young India, और इस यंग दिल इंडिया को तंग दिल इंडिया नहीं बनाना है। ये यंग दिल इंडिया तंग दिल इंडिया ना बने, इसके लिए हम एक दूसरे से कैसे मिले, कैसे हमारी दीवारें टूटें और कैसे हम दरारें भरें। छोटे-छोटे शिकवे, छोटे-छोटे शक और छोटी-छोटी शंकाएँ इस देश में कई बार दीवारें खड़ी कर देती हैं एक दूसरे के बीच में। मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि आज कॉन्वोकेशन के अवसर पर हमें how to have a conversation with each other, how we can have a connection with each other. Convocation is great, but this convocation, let there be A new conversation, the dialogue. The dialogue is like a dialysis. जैसे डायलिसिस हमारे पूरे शरीर में उस पूरे गंदे खून को बाहर निकाल देता है और एक नई ऑक्सीजन निर्माण करता है। आज हमारे भारत में इस डायलॉग के माध्यम से हमें कोशिश करनी है कि एक नया डायलॉग शुरू हो, एक कल्चर ऑफ ट्रस्ट, एक कल्चर ऑफ ट्रस्ट शुरू हो एक दूसरे के भीतर। ऐसा हो सकता है और उसके लिए शिक्षा बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। इसलिए सबसे पहले you know he is the pioneer, our Shri Tarsem Lal ji Garg, who is our chancellor also of this university. To me, मुझे लगता है एक हिम्मत का काम है। अपने लिए तो सब जी लेते हैं, अपनों के लिए भी सब जी लेते हैं, लेकिन समाज के लिए, संस्कृति के लिए, संस्कारों के लिए, पूरे विश्व के लिए जीना ये कोई कोई ही कर पाता है। और ऐसे श्री तरसेम लाल गर्ग जी के लिए जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन करें। गर्ग जी भी, मुझे आप पर गर्व है, बहुत गर्व है। इकहत्तर साल की आयु और उसके लिए इकहत्तर प्रोजेक्ट, it's not easy. Degree लेना बहुत आसान है यार, बहुत आसान है, इतना मुश्किल नहीं है। और किसी गधे को, किसी गधे को गधा बनने के लिए किसी कॉलेज में नहीं जाना पड़ता। गधा कभी भी नहीं कहता I am certified donkey, मेरे पास एक डिग्री है गधे होने की। कभी सुना है? गधे होने के लिए कोई डिग्री की जरूरत नहीं है। कोई गधा कभी एक डिग्री को होल्ड करके सड़क पे नहीं चलता है। I am a degree holder गधा। एक बंदर को बंदर बनने के लिए किसी डिग्री की जरूरत नहीं है। कभी देखा है कि बंदर एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर किसी डिग्री को पकड़ के उछलता हो? लेकिन एक इंसान को, एक इंसान को कितनी सारी डिग्री लेने के बाद, कई पीएचडीज करने के बाद, डॉक्टर, इंजीनियर और साइंटिस्ट बनने के बाद, अपनी घरवाली कई बार कह देती है, यार थोड़े आदमी तो बनो, थोड़े तो इंसान बनो। जिन्होंने शादी की है पूछिए उनसे, अपनी घरवाली कई बार समझा देती है थोड़े तो आदमी बनो। क्यों? इसलिए हमारे यहां डिग्री की उतनी वैल्यू नहीं है। डिग्री जरूरी है नौकरी के लिए, डिग्री जरूरी है समाज में अपने कैरियर को जमाने के लिए, लेकिन खुद को जमाने के लिए किसी डिग्री की नहीं बल्कि खुद को इंसान बनाने की जरूरत है। हम डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, जो कुछ बनना हो बनो, लेकिन end of the day just remember, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तात के लिए कुछ कम ना थे करूबियां, पूजा करने के लिए तो फरिश्ते भी बहुत थे। केवल एक दूसरे का दर्द हम पहचाने, इसलिए इंसानियत बहुत ज़रूरी है। एक बुजुर्ग से एक नए डिग्री होल्डर ने पूछा, एक बुजुर्ग से एक नए डिग्री होल्डर से पूछा, और वो बुजुर्ग और कोई नहीं श्री तरसेम लाल जी गर्ग थे। डिग्रियां बांटने के बाद भी कितने सालों से वे डिग्रियां बांट रहे हैं। It's not easy my dear. आदमी अपने पांच परिवारों के लिए झोपड़ी खड़ी नहीं कर पाता है। When I came to this whole area, I was amazed. Medi- medical, engineering, ना जाने कितने कितने विभाग मैंने भी पढ़े भी नहीं पूरे, मैं लिस्ट में ही पढ़ रहा था। इतने सारे विभाग, अपनी झोपड़ी बनाने के लिए एड़ियां घिसनी पड़ती हैं। कई बार आदमी खुद को भी बेच देता है, तब जाके कहीं एक मकान खड़ा होता है। और इन लोगों, इन्होंने ढाई सौ एकड़ में पूरे समाज को शिक्षा मिले, पूरा समाज संस्कारी बने, इसके लिए ये संकल्प किया उस समय में जब केवल साउथ में, only in the south we have a higher education, we had higher education, engineering colleges, medical colleges, but he was the pioneer, champion to bring this higher education, this medical education and this engineering colleges here in the land of Haryana, Punjab and Himachal Pradesh. I think पुनः जोरदार तालियों से उनके लिए अभिनंदन करें इस व्यक्ति का। और उसके बाद उनसे किसी ने पूछा, किसी स्टूडेंट ने पूछा, डिग्री होल्डर ने पूछा और पूछा कि कैरियर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, डिग्री भी आ गई, now what next? तो उन्होंने कहा, उस बुजुर्ग ने कहा, मुझे लगता है कैरियर बनाने के लिए जिसका सबसे ज्यादा स्कोप है और कंपटीशन भी नहीं है, नहीं तो बड़ी डिग्री लेने के बाद कंपटीशन is so high, नौकरी पाने के लिए एड़ियां घिस जाती हैं आजकल। लेकिन there is one career where there is very scope is very high and no competition, और वो है, उन्होंने कहा इंसान बनिए, इंसान बनिए, कोई कंपटीशन नहीं है। इंसानियत के लिए अगर कंपटीशन भी होगा तो कम से कम सामने वाला इंसान बनेगा। Let there be competition, let there be competition, let there be more scope. किसके लिए? इंसान बनने के लिए। हम कुछ भी करें, कोशिश करें कि विकास में देख रहा था, think, learn and succeed, what a great Slogan, think, learn and succeed. आज तो सोचना क्या कई बार ये नहीं पता होता है, और सोच है जो व्यक्ति को विशाल बना देती है, सृष्टि हमारी बदल देती है। सोच को बदले तो सितारे बदल जाएंगे। आज हम सितारों पर जाने की कोशिश करते हैं, उन सितारों को छूने की कोशिश करते हैं, उन सितारों के साथ पिक्चर लेने की, सेल्फी लेने की कोशिश करते हैं और अपने सितारे दिखाते रहते हैं, अपनी जन्मपत्री दिखाते रहते हैं। सच मानिए, मुझे तो लगता है अगर खुद को स्टार बनाना हो, there only one way. खुद को स्टार बनाने के लिए सितारों के साथ खड़े होने की जरूरत नहीं है, अपने सितारे भी दिखाने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ करना है तो केवल सोच को बदलिए। एक कलाम इस देश का, एक कलाम इस देश का पेपर बेचता था। सोचिए, मेरी जब उनसे मुलाकात हुई कई बार, कहते थे पढ़ने को पैसा नहीं था, पीने को दूध नहीं था, पहनने को कपड़े नहीं थे, लेकिन उसके बाद भी वो कलाम इस देश को एक कलाम दे गया, एक मैसेज दे गया कि बात कितना मेरे पास है इसका महत्व नहीं है, मैं कितना बड़ा बनता हूं इसका महत्व नहीं है जीवन में, मैं कितना बढ़िया बन सकता हूं, और उस बढ़िया बनने के लिए बहुत पैसों की जरूरत नहीं है। पैसे तो उन्होंने कहा मेरे पास भी नहीं थे, मैंने मेहनत की और अपने जीवन को समर्पित किया एक लक्ष्य के लिए कि मुझे कुछ बनना है। जीवन में सपना था मुझे साइंटिस्ट बनना है, मुझे स्पेस में जाने वाले उन बड़े बड़े यानों को बनाना है। छोटा सा एक गलियों में घूमने वाला वो जवान, कितना बड़ा सपना है, उस सपने को उड़ान दी, पंख दिए, और वो पंख दिए केवल इस संकल्प ने। मेरी सोच, मेरा संकल्प, how I think. Sometime we keep thinking negatively. गाड़ी में बैठिए, सरकार को गालियां देते रहेंगे, सड़क में गड्ढा है तो कोसते रहेंगे, यार कब तक कोसेंगे इन सबको। उनको टोको, लेकिन खुद को भी रोको और खुद को झोंको। यही सबसे बड़ी डिग्री है कि मैं डिग्री लेकर नौकरी के लिए नहीं बल्कि खुद को झोंकने के लिए आगे आ रहा हूं। खुद को टोको नहीं, खुद को रोको नहीं, बल्कि खुद को झोंको। आज समय आ गया है हम खुद को झोंकें समाज के लिए। गड्ढा कहीं है तो नगर पालिका के नहीं, आप इतने सारे लोग खड़े हो जाएं, इस देश का कोई गड्ढा कभी नहीं रहेगा, बल्कि सारे देश के गड्ढे भी भर जाएंगे। हम डिग्री के साथ साथ इन चीज़ों को भी लें कि देश के लिए हम क्या कर सकते हैं। इदम राष्ट्राय स्वाहा इदम नमम, कि मेरा देश, मेरा वतन एक चमन बने। उस चमन को बनाए रखने के लिए हमें अमन को लाना होगा। उस अमन को लाने के लिए हमें सबको, सबको मिलकर काम करना होगा। तभी इस देश का अमन और इस देश में चमन और इस देश के वतन को हम लोग इतना सुंदर बना सकते हैं। अगर एक व्यक्ति, एक व्यक्ति इतना बड़ा काम कर सकता है, आप मिलकर कितने बड़े काम कर सकते हैं, कितने बड़े काम कर सकते हैं। माना कि राह कठिन है, बहुत कठिन है ये बात, इतना आसान नहीं है। अगर एक एक पेड़ की जैसे बात हुई है, पेड़ लगाने लगे, क्यों जरूरी है पेड़ लगाना? आज आप देखिए चालीस, बीस सौ चालीस में, in 2040 you will not have enough water to drink. Just imagine, आपको मास्क लगाकर चलना पड़ेगा सड़कों पर। अंधेरा आपने देखा, अंधेरी आपने देखी, धूल आपने देखी, लेकिन पक्का मानिए यदि हम इस तरह के पर्यावरण को जीवित नहीं रखेंगे तो पक्का मानिए कि आने वाले समय में हमको मास्क लेकर निकलना पड़ेगा। चाइना में शुरुआत हो चुकी है, स्कूल बंद होने लगे हैं, फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं। इसलिए पढ़ाई के साथ-साथ पर्यावरण को भी संभालें, और वही सच्ची पढ़ाई है जो भीतर के पर्यावरण को और बाहर के पर्यावरण को भी सुंदर बनाकर रखती है, हरा भरा बनाकर रखती है। एक पेड़, just imagine one oak tree, शायद आपको मालूम होगा, one oak tree can give you, can sustain, can preserve 148,000 liter water. Just one oak tree. One leafy tree can give oxygen for 21 lives, 21 people in one year. One leafy tree. आप सोचिए तो सही। इसलिए जितने बच्चे उतने पेड़। इस कैंपस में जितने बच्चे हैं, डिग्री के साथ साथ मुझे बहुत अच्छा लगा, एक पेपर के साथ साथ पेड़ भी दिया। ये जो डिवोशन है, इस पेपर का टुकड़ा जो आपकी जिंदगी को एक दिशा देता है, एक नौकरी देता है, लेकिन साथ-साथ ये पेड़ आपको जीने के लिए ऑक्सीजन भी देता है। बहुत बढ़िया शुरुआत की। मंच पर जितने लोग बैठे हैं, आपकी पूरी टीम को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं, धन्यवाद देना चाहता हूं। ये बहुत बड़ी शुरुआत है। आज देखो भैया, दूसरी बात है how to think. Time is very less, there should be time management also. This is this is also a thinking. इसलिए बात टू लर्न, एक थिंकिंग की बात हुई, उसमें मैं बहुत ज़्यादा दूर तक नहीं जाऊंगा, लेकिन अपनी सोच को बदलिए। दूसरी बात है how to learn. तो मुझे लगता है अपने कल्चर में first is learn, then is earn, then is return. एक फार्मूला हो, लर्न, अर्न एंड रिटर्न। मेरा जीवन, मेरा जीवन सीखे, फिर कमाए, फिर समाज को बांटे, क्योंकि समाज में बटोरना कई बार मैंने पूरे विश्व में, मुझे तो विश्व की सभी बड़ी-बड़ी संस्थाओं में समाज के उन लोगों से मिलने का मौका मिला है और मैंने देखा है जब मेरी मुलाकात यूनाइटेड नेशन में एंड world इकोनॉमिक फोरम में बिल गेट्स से हुई, बिल गेट को मैंने उस समय देखा, उन्होंने अपनी संपत्ति का उस दिन Bill Clinton, Bono and Bill Gates उस मीटिंग में थे, मुझे भी जाने का अवसर मिला, बोलने का अवसर मिला। उस दिन उन्होंने अनाउंस किया कि मेरी 50% संपत्ति, जस्ट इमेजिन, जेब से कई बार 100 रुपए निकालना मुश्किल होते हैं, लेकिन मेरी 50% wealth will be given for charity, will be given for donation. Just imagine, for the community, for the society, पूरे विश्व के लिए। नो कोई बैरियर्स थे, कोई वॉल नहीं थी कि किसके लिए किसके लिए नहीं, सबके लिए। और चैरिटी वही है which has no agenda, which has no hidden agenda, charity for all. वही जीवन सबसे बढ़िया है। And 50%, you know how much is the money? 26 billion dollar that time, 26 billion dollar, और एक झटके में। और उनसे प्रेरणा पाकर वॉरेन बफेट ने, वॉरेन बफेट ने तो अपनी पूरी संपत्ति ही चैरिटी में दे दी। उनके बेटे से किसी ने पूछा, हाउ डू यू फील, तुम्हारे पिता ने इतना सारा, इतना कमाया हुआ सब कुछ पूरे समाज के लिए दे दिया, क्या सोचते हो तुम? उसने कहा, I am so proud of my dad, he knows that I can do on my own. वो मेरे लिए पैसे नहीं, प्रॉपर्टी नहीं, प्रॉपर्टी नहीं, बल्कि मेरे लिए संस्कृति छोड़कर जा रहे हैं। संपत्ति जब होती है तो उसकी विल बनती है और मरने के बाद लोग छोड़ जाते हैं। संपत्ति जब होती है तो उसकी विल बनती है, लेकिन जब संस्कृति और संस्कार होते हैं उनसे गुडविल बनती है। इन्होंने तो गुडविल बनाने का काम किया अपने बच्चों को, चाहे संजीव हो, चाहे विशाल हो, चाहे मीनाक्षी हो, और उनकी एक्सटेंडेड फैमिली, उन सबको बताया, बेटा मैं विल में छोड़ने की बजाय गुडविल क्रिएट करना चाहता हूं। यही जीवन का लक्ष्य है, अपनी गुडविल क्रिएट करो। कुछ लगे कोई आया था और कुछ करके चला गया। ऐसा होना चाहिए कि मैं कुछ भी करूं, मुझे देखकर लोगों को कुछ कुछ होने लगे।
कुछ कुछ हमको भी होता है, लेकिन कैसे होता है you know that. लेकिन किसी को देखकर, किसी के जीवन को देखकर, किसी की सूरत को देखकर नहीं कुछ कुछ हो, किसी की सीरत को देखकर, खूबसूरत कामों को देखकर कुछ कुछ होने लगे तो समझना कि जीवन धन्य हो गया। माना कि इस जमीन को गुलजार न कर सके हम, कुछ कांटे तो कम हुए गुजरे जिधर से हम। थोड़े थोड़े चुनते जाएं, बस उतना ही काफी है। समय की मर्यादा है और मुझे पता नहीं था मुझे कितना मिनट बोलना है, बस इतना ही कहूंगा। तो life is to learn, and to learn means not to have more. हमारी क्या है, learning means earning. It's not the life my dear only. मुझे तो लगता है कि life is not to have more. I have seen people all over the world. मैं बिल गेट्स की, वारेन बफेट की, अपने देश के कई लोगों की बात आपको बता सकता हूं, क्योंकि मैं उनके साथ बैठता हूं, देखता हूं उनके लाइफ में कैसे वो लोग चुपचाप करते रहते हैं। इन्फोसिस के मालिक को देख लीजिए। मैं तो चाहता हूं इंटरनेट का सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन उन्होंने पूरे world में, बिल गेट्स हो या वो हो, खड़ी कर दी। Information is great, can take you to the, can give you the speed, can take you to the entire world. The fastest speed is not enough, my dear. Mahatma Gandhi said, what is the use of that speed which has no direction? Speed ho, speed thrills but kills. Speed alone is not enough if there's no direction. जाना है ईस्ट और चले गए वेस्ट। इसलिए शिक्षा स्पीड भी देती है और डायरेक्शन भी देती है। हमारे देश में इन्फोसिस का मालिक इंफॉर्मेशन तो दी, लेकिन मुझे लगा इंटरनेट के साथ साथ चाहे वो गूगल हो, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट हो, चाहे ये IT कंपनियां हो, इंटरनेट तो देती हैं, लेकिन शिक्षा आपको इंटरनेट देती है। इंटरनेट और इंटरनेट दोनों साथ साथ चलने चाहिए, तभी जीवन सफल होगा। Then you can succeed only. Succeeding in one way is not success. इसलिए life is not to have more, life is to be more. And to be more is share more, give more and care more. ये केयरिंग, ये शेयरिंग, ये गिविंग एक दूसरे की हो। अपने परिवार को मत भूल जाइए, अपने माँ बाप को मत भूल जाइए, क्योंकि उनकी वजह से आज आप यहाँ खड़े हैं। मैं तो परिवारों को कहना चाहता हूँ, आप अपने बच्चों को कार दीजिए, नो प्रॉब्लम, लेकिन कारों के साथ संस्कार दीजिए। संस्कार होंगे तो ये बच्चे, ये बच्चे जहां भी जाएंगे एक लाइट हाउस बनकर आगे बढ़ेंगे। मैं आपके जीवन की, सुखद कामना करता हूं। आप जीवन के रंगमंच के सच्चे कलाकार बने, सफल कलाकार बने। भगवान आपको लंबी आयु दे, दीर्घायु दे और सफलता के ऊंचाइयों को आप छुएं। और फिर पुनः इस सोच के लिए मैं फिर धन्यवाद देता हूं। और आज रक्तदान दिवस है, विश्व रक्तदान दिवस। देखो भैया, रक्तदान बहुत जरूरी है। रक्तदान महादान, और रक्तदान सबसे बड़ी पूजा है। अगर मौका मिले आप जरूर अपने खून का दान करें। बलिदान ना कर सकें देश के लिए, कम से कम हम रक्तदान तो कर ही सकते हैं, लोगों का जीवन बचा सकते हैं। और इसके लिए पहलवान बनने की जरूरत नहीं है। एक दुबला पतला आदमी भी रक्तदान क्या दे सकता है कि नहीं? रक्तदान, अरे यार अभी तो खाने का टाइम नहीं हुआ है। रक्तदान दे सकता है कि नहीं? शाबाश। भारत माता की, भारत माता की। अब मेरे साथ सब लोग एक संकल्प करेंगे। बहुत देर से बैठे हैं, आप खड़े हो सकते हैं क्या एक सेकंड के लिए? शाबाश। हम सब वहां खड़े होंगे, आप वहां खड़े होंगे और वहां से एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे। आज समय आ गया किसी को थामने का। एक दूसरे का हाथ पकड़े, आपकी तो आयु भी वैसी है। एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे और एक संकल्प करेंगे कि हम डिग्री के साथ साथ इस पृथ्वी को बचाने के लिए, because there is a there is a plan A and plan B, there is no planet B, only one planet we have. उस पृथ्वी को बचाने के लिए हम एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे। यहां से मैं जाऊंगा और जब तक मैं जाऊंगा तब तक आप तैयार हो जाएंगे। एक दूसरे के हाथ पकड़ेंगे और पकड़कर संकल्प लेंगे कि हम एक पेड़ अगर 21 लगा सके तो बहुत बढ़िया, अपने बर्थडे पर, अपनी वर्षगांठ पर लगाएंगे और ये संकल्प करेंगे, पृथ्वी बचेगी तो पीढ़ियां बचेंगी, पीढ़ियां बचेंगी तो हमारी आने वाली पीढ़ियां बचेंगी और ये धरती बचेगी। धन्यवाद।
तो अभी आपने सुना स्वामी चिदानंद महाराज जी को, जिन्होंने बहुत सारी अच्छी बातें बताई। उन्होंने बताया कि पर्यावरण को किस तरीके से बचाया जा सकता है। हर एक विद्यार्थी को एक एक पेड़ लगाना चाहिए अपनी वर्षगांठ पर, जिससे वो कहीं ना कहीं सहयोग दे सकते हैं पर्यावरण को बचाने के लिए। तो पढ़ाई के साथ साथ पर्यावरण को बचाने का संदेश भी यहाँ पर दिया गया। और साथ ही आपको बता दें कि यहाँ पर दीक्षांत समारोह MMU का चल रहा है और इसी में मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे हैं स्वामी चिदानंद महाराज जी, जिन्होंने अभी अभी बच्चों को संबोधित किया और बच्चों को बहुत सारी अच्छी बातें भी बताई किस तरीके से वो अपने निजी जीवन में भी आगे बढ़ सकते हैं और शिक्षा के क्षेत्र में MMU ने अहम योगदान दिया है। MMU के कार्यों की सराहना भी उनकी ओर से की गई। तो MMU में दीक्षांत समारोह का आयोजन किया जा रहा है, जहां पर स्वामी चिदानंद महाराज जी मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे हैं और यहां पर शिक्षा के क्षेत्र में MMU का अहम योगदान है, इसे लेकर वहां पर बातचीत भी की गई। और अभी-अभी आपने स्वामी चिदानंद महाराज जी की आवाज को सुना, उनके विचारों को सुना और पढ़ाई के साथ साथ पर्यावरण को भी बचाना चाहिए। और आज विश्व रक्तदान दिवस है, इसी के चलते उन्होंने ये भी संदेश दिया कि रक्तदान जो है वो सभी को करना चाहिए, चाहे आपकी सेहत कैसी भी है, रक्तदान करना बेहद जरूरी है और सबसे बड़ा दान रक्तदान को माना जाता है। तो मुलाना से लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर शिक्षा के क्षेत्र में MMU का अहम योगदान है, इस इसे लेकर चर्चा की गई और साथ ही यहां पर विचार भी अभी स्वामी चिदानंद महाराज जी ने रखे और पढ़ाई के साथ साथ पर्यावरण को भी संभालने का संदेश उनकी ओर से दिया गया। तो बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। जाते जाते एक नजर मौसम के अपडेट पर।